Hello everyone, welcome to Gurukul Academy. तो गाइस आज हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे Science के 50 क्वेश्चंस। यहाँ पर हम इजी, मॉडरेट और हार्ड तीनों तरह के क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखना because questions काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कर देना, और हाँ, जो भी चैनल पे फर्स्ट टाइम आ रहे हो वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना ताकि आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए स्टार्ट करती हूँ फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, मनुष्य में भोजन के पाचन से संबंधित प्रक्रिया कहाँ से शुरू होती है? तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, मुंह से, यानी जो सी ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर है। मनुष्य में भोजन से, भोजन की जो पाचन क्रिया है वो मुंह से प्रारंभ होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सा जीव परजीवी पोषण के तरीके से अपना आहार लेता है? तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, प्लाज्मोडियम, यानी जो बी ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर है। प्लाज्मोडियम जीव परजीवी पोषण के तरीके से अपना आहार लेता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, और हाँ, यहाँ से आपने कितने क्वेश्चन सही करे हैं वो हमें आपको कमेंट बॉक्स में शेयर करना है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, पाचन तंत्र में भोजन के साथ मिश्रित होने वाले पहले एंजाइम के बारे में बताएं। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वो आपका राइट आंसर हो जाएगा, एमाइलेज, यानी जो सी ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर है। पाचन तंत्र में भोजन के साथ एमाइलेज एंजाइम जो है मिश्रित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जीव विज्ञान में निम्न में से कोशिकाओं की ऊर्जा मुद्रा के रूप में जाना जाता है। तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, एटीपी, यानी जो सी ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर है। जीव विज्ञान में एटीपी कोशिकाओं की ऊर्जा मुद्रा के रूप में जाना जाता है। एटीपी यानी एडेनोसाइन ट्राइफॉस्फेट इसका पूर्ण रूप है, तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक पौधे के तने में श्वसन और श्वास किसके माध्यम से होता है? तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, लेंटिसेल्स, यानी जो ए ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर है। यानी पौधे के तने में श्वसन और श्वास दोनों ही लेंटिसेल्स के माध्यम से होते हैं, यानी जो ए ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस जीव का हृदय तीन कक्षीय होता है? तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी छिपकली यानी लिजार्ड, यानी जो बी ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर है। छिपकली का हृदय तीन कक्षीय होता है, तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उस रक्त वाहिका का नाम बताएं जो रक्त को वापस दिल में ले जाती है। तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए नस, यानी जो ए ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर है। ये जो नस है वो ब्लड को वापस से दिल में ले जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पौधे में भोजन का संवहन किस माध्यम से होता है? तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी फ्लोएम, यानी जो बी ऑप्शन है वो आपको याद रखना है और बी ऑप्शन जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ से आपको एक चीज़ भी याद रखनी है कि एफ से ही फ्लोएम होता है और एफ से फूड, तो यहाँ पर आपको ये याद रखना है कि फ्लोएम के माध्यम से फूड का जो है फूड जो है जाता है, यानी भोजन पौधे में। और ज से जल जाइलम होता है और ज से जल होता है, तो जाइलम के माध्यम से जो है जल जाता है पौधे में। तो ये आपको याद रखना है, काफ़ी इजी है ये आपको याद रखने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, शरीर में घाव होने या कटने के बाद रक्त किसके कारण जम जाता है? तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी प्लेटलेट्स, यानी जो सी ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर है। शरीर में घाव होने या कटने के बाद प्लेटलेट्स के कारण जो है ब्लड जम जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रक्त धमनी में फोर्स से जाता है तो वेव या लहरों जैसा विस्तार होता है, इस अवस्था को क्या कहते हैं? तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी पल्स, यानी जो बी ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर है। जब ब्लड जो है वो फोर्स के माध्यम से ध्वनि में जाता है और जब उसका आकार वेव या लहरों जैसा हो जाता है तो उनको जो है हम पल्स कहते हैं, यानी जो बी ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पौधे का कौन सा हार्मोन फसलों को गिरने से बचाता है? तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी ऑक्सीन, यानी जो सी ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर है। ये जो ऑक्सीन हार्मोन है वो फसलों को गिरने से बचाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा हार्मोन गैसीय रूप में पाया जाता है? तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी इथिलीन, यानी जो सी ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर है। इथिलीन ये एकमात्र ऐसा हार्मोन है जो प्रकृति में गैसीय रूप में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उस प्लांट हार्मोन का नाम बताएं जो कि फलों के पकने के लिए जिम्मेदार है। तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए इथिलीन, यानी जो ए ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर है। ये जो इथिलीन हार्मोन है ये पौधों, सॉरी फलों को पकने के लिए जिम्मेदार है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आरएनए और प्रोटीन बनाने में कौन सा प्लांट हार्मोन उपयोगी है? तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी साइटोकाइनिन, यानी जो ऑप्शन नंबर सी है वो आपका राइट आंसर है। आरएनए और प्रोटीन बनाने में साइटोकाइनिन हार्मोन जो है सहायक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? यानी इन चारों में से कौन सा कथन गलत है तो वो आपको बताना है। तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, विस्तार के क्षेत्र में ऑक्सीन का उत्पादन किया जाता है, यानी जो बी ऑप्शन है वो आपका गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पौधे के निष्क्रियता को तोड़ने में पौधे के किस हार्मोन से मदद मिलती है? तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी गिब्रेलिन, यानी जो ऑप्शन नंबर बी है वो आपका राइट आंसर है। पौधे के निष्क्रियता को तोड़ने में पौधे के गिब्रेलिन हार्मोन से मदद मिलती है, यानी जो बी ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा हार्मोन पत्तियों में बनता है और फूलों के खिलने में मदद करता है? यानी जो आपका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी फ्लोरीगेंस, यानी जो सी ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर है। तो ये जो फ्लोरीगेंस हार्मोन है ये पत्तियों में बनता है और फूलों के खिलने में मदद करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा प्लांट हार्मोन घायल कोशिकाओं में बनता है जिसके द्वारा पौधे की चोट ठीक हो जाती है? तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी ट्रोमेटिक, यानी जो बी ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर है। ये जो ट्रोमेटिक हार्मोन है ये पौधे की घायल कोशिकाओं में बनता है जिससे कि पौधे की चोट ठीक हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा हार्मोन ऑक्सीन की उपस्थिति में सेल डिवीजन और विकास में मदद करता है? तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी साइटोकाइनिन, यानी जो बी ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर है। यानी जो साइटोकाइनिन हार्मोन है वो ऑक्सीन की उपस्थिति में सेल डिवीजन और विकास में मदद करता है। तो आपको ये याद रखना है, जो बी ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लकड़ी के पौधे में कैम्बियम की गतिविधि को बढ़ाने वाले प्लांट हार्मोन का नाम बताएं। तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए गिबेरेलिन, यानी जो ए ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर है। लकड़ी के पौधे में कैम्बियम की गतिविधि को बढ़ाना बढ़ाने वाला गिबेरेलिन हार्मोन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कछुए का औसत जीवन काल कितना होता है? तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी 150 से 200 वर्ष, यानी जो डी ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर है। कछुए का जो जीवन काल होता है वो 150 से 200 वर्ष तक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मनुष्य का औसत जीवन काल कितना होता है? तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए छियासठ वर्ष, यानी जो ए ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर है। मनुष्य का जो औसत जीवन काल होता है वो होता है लगभग छियासठ वर्ष, तो यानी जो ए ऑप्शन नंबर ए है वो आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिल्ली का औसत जीवन काल कितना होता है? जो बिल्ली है उसका औसत जीवन काल कितना होता है? तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी 21 वर्ष, यानी जो सी ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर है। बिल्ली का औसत जीवन काल होता है 21 वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन, कुत्ता का औसत जीवन काल कितना होता है? तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी बारह दशमलव आठ वर्ष, यानी जो सी ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर है। जो कुत्ते का औसत जीवन काल होता है वो होता है बारह दशमलव आठ वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेंढक का औसत जीवन काल कितना होता है? तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी पाँच से पंद्रह वर्ष, यानी जो बी ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर है। तो मेंढक का जो जीवन काल होता है वो होता है पाँच से पंद्रह वर्ष, तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बकरी का औसत जीवन काल कितना होता है? तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी चौदह वर्ष, यानी जो बी ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर है। जो बकरी का जीवन काल होता है वो होता है चौदह वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन, घोड़ा का औसत जीवन काल कितना होता है? तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी बासठ वर्ष, यानी जो सी ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर है। तो घोड़ा का जो जीवन काल होता है वो होता है बासठ वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन, बंदर का औसत जीवन काल कितना होता है? तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए 25 वर्ष, यानी जो ए ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मोर का औसत जीवन काल कितना होता है? तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी पंद्रह वर्ष, यानी जो सी ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर है। तो मोर का जो जीवन काल होता है वो होता है पंद्रह वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऊंट का औसत जीवन काल कितना होता है? तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी तीस वर्ष, यानी जो डी ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गाय का औसत जीवन काल कितना होता है? तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी सोलह वर्ष, यानी जो बी ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाथी का औसत जीवन काल कितना होता है? तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए सत्तावन वर्ष, यानी जो ए ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर है। हाथी का जीवन काल सत्तावन वर्ष होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी चांदी और तांबा केवल संयुक्त रूप में पाए जाते हैं, यानी जो डी ऑप्शन है वो आपका गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा बहुमूल्य धातु है? तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी प्लेटिनम, यानी जो सी ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर है। ये जो प्लेटिनम है ये एक बहुमूल्य धातु है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बबित मिश्र धातु का मुख्य घटक निम्नलिखित में से कौन सा धातु है? तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी टीन, यानी जो सी ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रयोगशाला में गैर जीवित संसाधनों से निर्मित पहला कार्बनिक यौगिक कौन सा था? तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए ईथर, यानी जो ए ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर होगा। तो आपको ये याद रखना है कि यहाँ पर गैर जीवित संसाधनों से निर्मित बताया गया है, तो आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा ईथर। और अगर होता कि प्रयोगशाला में पहला कार्बनिक यौगिक कौन सा था तो वो था यूरिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्टार्च आयोडाइड पेपर का प्रयोग किसके परीक्षण के लिए किया जाता है? तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, एक ऑक्सीकरण एजेंट के लिए, यानी जो डी ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोहे के निष्कर्षण में चूना पत्थर का इस्तेमाल किस रूप में किया जाता है? तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी फ्लस्क, यानी जो डी ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर है। लोहे के निष्कर्षण में चूना पत्थर का इस्तेमाल फ्लक्स के रूप में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अस्थि संधि शोथ के इलाज के लिए किस दवा का उपयोग किया जाता है? तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए एटोडोलक, यानी जो ए ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसमें त्रिविमीय क्रिस्टल प्रणाली नहीं पाया जाता है? तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी ग्रेफाइट, यानी जो डी ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव शरीर में पाई जाने वाली सर्वाधिक मात्रा में कौन सी धातु है? यानी जो मानव शरीर में सर्वाधिक मात्रा में कौन सी धातु पाई जाती है? तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी कैल्शियम, यानी जो बी ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राकृतिक चयन द्वारा प्रजातियों के विकास के सिद्धांत को किसने द्वारा, किसके द्वारा दिया गया था? तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए डार्विन, यानी जो ए ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनुवांशिकी के पिता के रूप में किसे जाना जाता है? तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी डार्विन, यानी जो बी ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा स्रोत क्रमिक विकास के लिए प्रमाण प्रदान करते हैं? तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी, यानी होमोलोगस ऑर्गन्स, एनालोगस ऑर्गन्स और जीवाश्म, यानी ये जो तीनों ऑप्शन हैं वो आपके राइट आंसर हैं। तो जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका option number D. Next question, एक जीवाश्म पक्षी का नाम बताएं जो सरीसृप के जैसी अन्य विशेषताएं रखता है। तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी आर्कियोप्टेरिक्स, यानी जो बी ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर है। आर्कियोप्टेरिक्स सरीसृप के जैसी विशेषताएं रखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जिनकी संरचना अलग अलग प्रकार की है लेकिन समान रूप से दिखते हैं और एक ही जैसे कार्य करते हैं, वे क्या कहलाते हैं? तो राइट आंसर होगा आपका option number A, analogues organs. तो आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा option number A analogues organs, यानी जो ए ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसने सुझाव दिया कि जीवन को सरल अकार्बनिक अणुओं से विकसित किया गया है? तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी हाल्डेन, यानी जो सी ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर है। Next question, A V E S किससे विकसित हुए हैं, यानी एव्स किससे विकसित हुए हैं? तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी सरीसृप, यानी जो डी ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी पर जीवन की उत्पत्ति का सिद्धांत किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया है? तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए हाल्डेन, यानी जो ए ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मौजूदा प्रजातियों से नई प्रजातियां विकसित होने वाली प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी प्रजातिकरण, यानी जो सी ऑप्शन है वो आपका राइट आंसर है। तो हे गाइस, टोटल 50 क्वेश्चन थे और आपने यहाँ से कितने क्वेश्चन सही करे हैं वो हमें कमेंट बॉक्स में बताना है। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर करना। तो चलिए मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए take care, bye bye, thank you.